गुड मॉर्निंग आज हम लोग चैप्टर नंबर सेवनटीन पढ़ेंगे। इसमें chapter number seventeen emergence of swarajist और सोशल आइडियाज़। पहले पढ़ेंगे कि स्वराजिस्ट का इमरजेंस कैसे हुआ और सोशलिस्ट आइडियाज़ कैसे जन्मे, रिवोल्यूशनरी एक्टिविटी और अदर कुछ न्यू फोर्सेस। तो पहले पढ़ेंगे स्वराजिस्ट और जो नॉन चेंजर्स थे, नो चेंजर्स। जो स्वराजिस्ट और नो चेंजर जो थे, जेनेसिस जेनेसिस जो था कांग्रेस और खिलाफत स्वराज पार्टी का। आफ्टर गांधी जी के अरेस्ट, गांधी जी जब अरेस्ट कर लिए जाते हैं, नॉन कॉपरेशन मूवमेंट और खिलाफत मूवमेंट जो उन पाँच पाँच फरवरी को, पाँच जो चौरी चौरा होता है पाँच फरवरी उन्नीस सौ बाईस में, उसके बाद ये मूवमेंट बंद हो जाता है और गांधी जी जो विड्रॉ कर लेते हैं उन्नीस सौ उन्नीस सौ बाईस में मार्च में इनको अरेस्ट कर लिया जाता है और एक महीने बाद ही फरवरी में तो बंदी हुआ था। और इसके बाद जो डिसइंटीग्रेशन होता है, डिस ऑर्गेनाइजेशन और डी मोरलाइजेशन होता है अमंग नेशनलिस्ट रैंक। जो नेशनलिस्ट रैंक होती, नेशनलिस्ट के अंदर बहुत सारा डिसइंटीग्रेशन हो जाता है, डिसऑर्गेनाइजेशन सभी टूट जाते हैं और डीमोरलाइजेशन भी हो जाता है। इससे जो डिबेट स्टार्ट होती है अमंग कांग्रेसमैन, कांग्रेसमैन जो होते हैं अंदर के में डिबेट स्टार्ट होती है कि what to do during transition period, अब क्या करा जाए इस ट्रांजिशन पीरियड में, जिससे that is the passive phase जो है ऑफ the movement. इसको पैसिव फेज कहेंगे क्योंकि ये बहुत सब कुछ शांत पड़ा है। एक सेक्शन जो लीड किया जाता है सी आर दास और मोतीलाल नेहरू और अजमल खान, जो चाहते थे कि एंड हो जाए बाइकॉट ऑफ लेजिस्लेटिव काउंसिल, वो चाहते थे कि बाइकॉट किया जाए लेजिस्लेटिव काउंसिल का। सो जो नेशनलिस्ट है could enter from expose the basis weakness, जिसे हम वीक कर सकेंगे असेंबली, इन, इन वीक कर सकेंगे असेंबलीज को और यूज़ कर सकेंगे काउंसिल को as a area of political struggle, जिससे जो पॉपुलर एंथुसियाज्म यहाँ पे आ सकेगा। जो वो चाहते थे अदर वर्ड जो एंड और अमेंड, या फिर एंड कर दिया जाएगा या फिर अमेंड की एंड और मेंड जो काउंसिल्स का है। लेकिन जो गवर्नमेंट थी did not respond, लेकिन गवर्नमेंट कुछ नहीं रिस्पॉन्स कर रही थी to the nationalist nationalist demand, और ये ऑब्स्ट्रक्ट था वर्किंग, हम उनकी डिमांड को और इस ऑब्स्ट्रक्ट करेंगे जो वर्किंग है काउंसिल का। ये जो एडवोकेट कर रहे थे वो चाहते थे those advocating entry into the legislative council came, और ये जो है नो उन, उन, ये जो ये इन लोगों को स्वराजिस्ट कहा गया क्यों। और वाइल जो अदर स्कूल था जो लीड किया जा रहा था सी राजा गोपालचारी पटेल, राजेंद्र प्रसाद प्रसाद राजेंद्र प्रसाद और एम ए अंसारी, उनको नो चेंजर नो चेंजर्स कहा गया। तो एक स्वराजिस्ट था और एक नो चेंजर था। तो स्वराजिस्ट वाले में स्वराजिस्ट वाले में जो थे वो क्या कहते हैं हमारे सी आर दास, मोतीलाल नेहरू, अजमल खान, और जो नॉन नो चेंजर वाले में थे उसमें हमारे सी राजा गोपालचारी थे, वल्लभ भाई पटेल, रा, राजेंद्र प्रसाद और एम ए अंसारी, इनको नो चेंजर कहा गया। जो नो नो चेंजर थे वो अपोज करते थे काउंसिल की, काउंसिल में एंट्री करते थे जब, और एडवोकेट करते थे concentration on the constructive work. उनका जो वो उनका मानना था कि कंस्ट्रक्टिव वर्क होना चाहिए और जो कंटिन्यूशन है बाइकॉट की, नॉन कॉपरेशन की, क्विट प्रिपरेशन फॉर Resumption of the suspended civil disobedience programme. जो डिफरेंस था over the question of council, जो काउंसिल में क्वेश्चन किए जाते थे एंट्री के दौरान between two school of thought resulted the defeat of the Swarajist proposal of ending और मेंडिंग। जो स्वराजिस्ट का जो उनका प्रपोजल था एंडिंग और मेंडिंग का, वो लगभग डिफीट हो जाता है। और जो काउंसिल होती है गया सेशन की, जो जो गया सेशन में एक कांग्रेस की सेशन होती है दिसंबर 1922 में, सी आर दास और मोतीलाल नेहरू रिज़ाइन कर देते हैं from presidentship. C R Das और जो मोतीलाल नेहरू होते हैं रिज़ाइन कर देते हैं फ्रॉम द प्रेसिडेंटशिप और सेक्रेटरीशिप से रिस्पेक्टली। और जो कांग्रेस होती है अनाउंस करती है फॉर्मेशन ऑफ कांग्रेस खिलाफत सत्या सत, स्वराज पार्टी, खिला, कांग्रेस खिलाफत स्वराज पार्टी, या फिर सिंपली इसको स्वराजिस्ट पार्टी कहते हैं। तो इस तरीके से जो सी आर दास और मोतीलाल नेहरू रिज़ाइन कर देते हैं प्रेसिडेंटशिप और सेक्रेटरीशिप जो होती है कांग्रेस की, और बाद में वो अनाउंस करते हैं कि वो फॉर्म करेंगे क्योंकि अपना एक कांग्रेस खिलाफत स्वराजिस्ट पार्टी या फिर इसको स्वराज पार्टी कहते थे, जिसमें सी आर दास जो थे प्रेसिडेंट थे और मोतीलाल नेहरू जो हैं सेक्रेटरी थे। स्वराजिस्ट आर्गूमेंट, स्वराजिस्ट का आर्गूमेंट था कि स्वराजिस्ट जो हैं उनका मेन रीज़न जो था एडुकेट करना एंट्री इनटू द काउंसिल. पहला वो एंट्री करेंगे, entry entering the council, council में एंट्री करेंगे और not negate the non cooperation programme, और वो नेगलेक्ट करेंगे, नेगलेक्ट नेगेट करेंगे जो नॉन कोऑपरेशन प्रोग्राम है। साथ में in it would be like carrying on movement through other means, opening a new front. इस तरीके से वो एक नया मूवमेंट चालू करेंगे, एक नया ओपनिंग होगा नए फ्रंट पे। जो टाइम था <coughs> जो टाइम था पॉलिटिकल वॉल्यूम का, अब जो ये समय था पॉलिटिकल वैक्यूम का, क्योंकि यहाँ पे पॉलिटिकल वैक्यूम आ गया था, जो काउंसिल वर्क है वो सर्व हो रहा था, जो मासेस थी केप्ट ऑन द मोराल पे, और जो एंट्री थी नेशनलिस्ट की वो डिटर कर रही थी government from suffer stuffing the council, और जो अनडिज़ायरेबल एलिमेंट हैं वो यू और जो यूज़ यूज़ हो रहे थे प्रोवाइड लेजिटिमेसी और टू द गवर्नमेंट मेजर. जो काउंसिल थी वो यूज़ कर रही थी एक एरिया जो पॉलिटिकल स्ट्रगल की थी, और यहाँ पे कोई इंटेंशन नहीं था कि वो यूज़ करेंगे काउंसिल को as a organ for gradual transformation of colonial rule. उनका नो उनका जो नो इंटेंशन था कि वो यूज़ करेंगे council as a organ for gradual transformation of colonial rule. No no changers argument, no changers का आर्गूमेंट जो था वो आर्गूमेंट करते थे कि जो पार्लियामेंट्री वर्क है और उसको lead to neglect the constructive work, उनको काम काज नहीं होने देंगे। लॉस ऑफ रिवोल्यूशनरी जील, और जो रिवोल्यूशनरी लॉस हो रहा था, जो रिवोल्यूशनरी जील का जो पॉलिटिकल करप्शन हो रहा था, और जो कंस्ट्रक्टिव वर्क है would prepare everywhere for the next phase of the civil disobedience. जो कंस्ट्रक्टिव वर्क है would prepare every one, constructive जो वर्क है सभी को would prepare every one for the next phase of civil disobedience. Agree to disagree, agree to disagree, both side जो थी वो चाहती थी कि वो अवॉइड करें उन्नीस सौ सात टाइप स्प्लिट, क्योंकि जैसे वहाँ स्प्लिट हुआ था यहाँ पे स्वराजिस्ट और नो चेंजर के बीच में लगभग जो जैसा 1907 में हुआ था स्प्लिट, और kept in the touch with Gandhi जो उस समय जेल में थे। बोथ साइड जो थी ऑल्सो रिलीज की जो सिग्निफिकेंस है putting up a united front to get a mass movement to force the government to introduce reforms. Both side accepted, accepted the necessi-, necessary necessity of Gandhiji's leadership of United Nationalist Front. दोनों जो रियलाइज़ करते थे जो सिग्निफिकेंस का यूनाइटेड फ्रंट का कि जो मासेस का मूवमेंट है हमें क्या कहते हैं फोर्स करना चाहिए गवर्नमेंट को कि वो इंट्रोड्यूस करे reforms. Both the side accept कर रहे थे कि गांधी जी की उनको ज़रूरत थी यूनाइटेड नेशनल फ्रंट पे। कीपिंग these factor, इनको इन सभी फैक्टर्स को मानते हुए एक कॉम्प्रोमाइज़ होता है जो reach at the meeting in Delhi September 1923 में। स्वराजिस्ट जो है अलाउ करे जाते हैं कि वो कन, कन, स्वराजिस्ट जो है अलाउ करते हैं contest election as a group within Congress, और जो स्वराजिस्ट है एक्सेप्ट करेंगे कि जो कांग्रेस का प्रोग्राम है विद ओनली वन डिफरेंस जो होगा that they would join legislative assembly, कि वो लेजिस्लेटिव असेंबली ज्वाइन करेंगे, और जो इलेक्शन है to newly constituted central legislative assembly, जो इलेक्शन है newly constituted central central legislative assembly में और टू प्रोविंशनल असेंबली जो हेड होंगी नवंबर 1923 में। स्वराजिस्ट का जो मैनिफेस्टो था इलेक्शन को लेके वो रियलाइज़ करते थे कि अक्टूबर 1923 में जो स्वराजिस्ट मैनिफेस्टो था वो कि स्ट्रॉन्ग एंटी इंपीरियलिस्टिक लाइन, वो एंटी इंपीरियलिस्टिक लाइन पे थे जो पॉइंटेड फॉर फॉरवर्ड, जिसमें पहला कि वो गाइड करेंगे मोटिव, जो वो गाइड करेंगे मोटिव जो है ब्रिटिश का इन गवर्निंग इंडिया जो ले कर रहा था selfish interest of their country own. दूसरा सो कॉल्ड जो रिफॉर्म है ओनली बाइंड हो जो बाद में जो इंटरेस्ट हैं और जो प्रीटेंस हो रही है ग्रांटिंग रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट होनी चाहिए, जो रियल ऑब्जेक्टिव होना चाहिए जिससे कि कंटिन्यू हो, कंटिन्यू रहे एक्सप्लॉयटेशन जो है अनलिमिटेड रिसोर्सेज जो है हमारे कंट्री के हैं वो इंडियंस परमानेंटली उनको सब, सब सर्विएंट पोजीशन में ला दिए हैं ब्रिटेन लोग। और स्वराजिस्ट, स्वराजिस्ट जो, स्वराजिस्ट का जो प्रेजेंट नेशनल डिमांड है self government in council, self government चाहिए उनको काउंसिल के अंदर, और ये जो डिमांड है वो रिजेक्ट की जा रही थी। और वुड not would Would adopt a policy uniform continuous और कंसिस्टेंट वो एक यूनिफॉर्म कंटिन्यूअस और consistent obstruction within the council जो है, चाहते थे कि to make governance through council impossible और जो काउंसिल है, इस जो काउंसिल है, वो thus be wrecked from the cracking the deadlock on every measure हर एक मेजर पे वो डेडलॉक ला देते थे गांधी जी का एटीट्यूड गांधी जी इनिशियली जो थे अपोज करते थे Swarajist proposal of council entry लेकिन बाद में उन्होंने release release from the prison जब वो बाद में बट आफ्टर his release जब वो रिलीज़ हुए प्रिजन से ऑन हेल्थ ग्राउंड पे फरवरी 1924 में ग्रेजुअली जो move towards a reconciliation of the Swarajist वो फील करते थे कि जो पब्लिक ओपोजिशन है प्रोग्राम का काउंसिल में एंट्री वो काउंटर प्रोडक्टिव होगी और नवंबर 2023 में और नवंबर 1923 में इलेक्शन होते हैं और स्वराजिस्ट जो होते हैं वो मर्ज हो जाते हैं to win 42 out of 141 elected seats जो ये विन करते हैं 42 सीट जो 141 में से, जो क्लियर मेजॉरिटी होती है प्रोविंशनल असेंबली में सेंट्रल प्रोविंस में और जो लेजिस्लेचर होता है ये कॉरपोरेशन करता है विद लिबरल के साथ लिबरल्स के साथ और जो इंडिपेंडेंट जैसे जिन्ना और मालवी के साथ। ये दे वन ए मेजॉरिटी बाद में जो करेजियस और अप अनकम्प्रोमाइजिंग मैनर में इन विच जो स्वराजिस्ट होते हैं फ़ंक्शन करते हैं कन्विंस हिम that कि they would not become just another limb of colonial administration वो एक दूसरी लिम नहीं बनना चाहते कॉलोनियल एडमिनिस्ट्रेशन में। और इस तरीके से जो गवर्नमेंट होती है क्रैकडाउन होता है रिवोल्यूशनरी टेररिस्ट जो होते हैं और जो स्वराजिस्ट होते हैं टुवर्ड्स the end 1924 तक। बाद में जो एंगर होता है गांधी जी का वो एक्सप्रेस होता है इनकी सॉलिडारिटी में विद the swarajist जो है सरेंडर करते हैं of their wishes both side जो है केम टू एन एग्रीमेंट 1924 में एग्रीमेंट होता है, जिसमें जो बेलागांव सेशन होता है कांग्रेस का 1924 में, जहाँ पे गांधी जी जो होते हैं the only time Gandhi ji president बनाए जाते हैं ओवर the Congress पूरे जितनी कांग्रेस अभी तक सेशन में गांधी जी केवल एक ही बार बनाए वो बेलग्राम में, और जो स्वराजिस्ट हैं, चाहते थे कि वो वर्क करें in the council as a integral part of the Congress. Swarajist हैं, जो हैं वो काम करें इंटीग्रल पार्ट कांग्रेस में रहते हुए। स्वराजिस्ट की जो एक्टिविटी थी काउंसिल में धीमे धीमे जो स्वराजिस्ट की पोजीशन थी वो वीक होती जा रही थी because of जो उनका विस्पर्ड कम्युनल राइट हो रहे थे, जो स्प्लिट हो रही थी अमंग स्वराजिस्ट में देमसेल्फ ऑन the communal और रिस्पॉन्सिटेटिव और नॉन नॉन रिस्पॉन्सिविस्ट लाइंस पे। जो गवर्नमेंट की स्ट्रेटजी थी, जो डिवाइड करने की, जो स्वराजिस्ट की on more militant from moderate जो Hindu from the Hindu from the Hindus Hindu from the Muslim was unsuccessful. जो स्वराजिस्ट थे लॉस्ट करते हैं अपना सपोर्ट मैनी मुस्लिम पे, और ये जो party did not support the tenants जो अगेंस्ट थे जमींदार इन बंगाल, और टेनेंट्स मोस्ट ऑफ द टेनेंट जो थे मुस्लिम थे। जो कम्युनल इंटरेस्ट थे वो भी एंट्री ले रहे थे पार्टी के अंदर। जो डेथ हो जाती है सी आर दास 1925 में और वीक वीक हो जाते हैं। इन इस तरीके फर्दर जो रिस्पॉन्सिविस्ट थे अमंग स्वराजिस्ट स्वराजिस्ट के अंदर जो रिस्पॉन्सिविस्ट थे जैसे लाला लाजपत राय, मदन मोहन मालवीय, एन सी केलकर, वो एडवोकेट करते हैं कॉरपोरेशन विद द गवर्नमेंट और जो होल्डिंग है office where wherever possible. Beside इसके अलावा वो ऑल्सो वांटेड टू प्रोटेस्ट करेंगे कॉल्ड हिंदू इंटरेस्ट। जो कम्युनल एलिमेंट्स थे वो भी जैसे मोतीलाल नेहरू जो did not favour joining the council, वो भी ज्वाइन नहीं करना चाहते थे काउंसिल, और बीइंग एंटी हिंदू रहते even as Muslim communalist called Swarajist anti Muslim, Swarajist रहते हुए भी एंटी मुस्लिम बनने रहते। जो मेन लीडर जो मेन लीडरशिप थी स्वराजिस्ट पार्टी की वो रिटर्ड होती है faith in mass civil disobedience और विड्रॉ करते हैं from the legislature in March 1926 में। बाद में जो एक अनदर दूसरा सेशन होता है स्वराजिस्ट का 1926 में इलेक्शन में, जहाँ पे वो डिसएरे हो जाते हैं, did not fare did not fare well as on whole. They won 40 seat in the centre, centre में उनको 40 सीट और कुछ जो सीटें होती हैं मद्रास में, बाद में वो रूट जो they were rooted in United Province और जो सेंट्रल प्रोविंस और जो पंजाब में। 1930 में स्वराजिस्ट जो finally walk out as a result of Lahore Congress resolution pass करता है पूर्ण स्वराज और जो बिगनिंग थी सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट की। इस तरीके से 1930 में जो स्वराजिस्ट होते हैं फाइनली जो है वॉकआउट वॉक वॉक आउट करते हैं अपने जो लॉन्ग लाहौर लाहौर कांग्रेस लाहौर लाहौर कांग्रेस रेजोल्यूशन पास होता है जिसमें पूर्ण स्वराज की डिमांड रखी जाती है। और जो अचीवमेंट थे, पहला देखते हैं अचीवमेंट इस स्वराजिस्ट का नो चेंजर का, जो इसमें पहला अचीवमेंट विद जो जो कॉलोनी जो कोलिशन पार्टनर थे जो वोट कर रहे थे गवर्नमेंट सेवरल टाइम्स और इवन ऑन मैटर जो रिलेटेड थे बजटिंग ग्रांटिंग या फिर पास होता था एडजॉर्नमेंट मोशन। दूसरा वो एजिटेट थ्रू पावरफुल स्पीच देते थे ऑन सेल्फ सेल्फ गवर्नमेंट और सिविल लिबर्टीज़ और जो इंडस्ट्रीज के साथ जो वल्लभ भाई पटेल थे वो elected speaker of the central Vitthal Vitthal भाई विट्ठल भाई पटेल जो हैं इलेक्ट किए जाते हैं speaker of the central assembly और इन 1925 में। बाद में नो वर्दी नो वर्दी जो अचीवमेंट मिलता है defeat of the public safety bill जो है वो इन 1928 और इसके साथ जो एम था empowering the government to deport undesirable और सबवर्सिव फॉरेनर्स।
क्योंकि जो गवर्नमेंट है वो अलार्म कर रही होती है, जो स्प्रेड हो रहा था सोशलिस्ट और जो कम्युनिस्ट आइडिया था, बिलीव माना जा रहा था कि जो क्रूशियल रोल है वो प्ले कर रहा है ब्रिटिश और जो अदर फॉरेन एक्टिविस्ट जो सेंट बाय द कमिटमेंट। अब बाय देयर एक्टिविटी और इस तरीके से फाइल हुआ political vacuum at the time जब नेशनल मूवमेंट वो रिकबलिंग होता है it strength. They expose the next six जो एक्सपोज करते हैं howness of the Montfort scheme. सातवां जो था वो डिमॉन्स्ट्रेट करते हैं जो काउंसिल है could be used creatively. जो ड्रॉबैक्स थे स्वराजिस्ट जो थे वो lacked policy to coordinate their military inside legislature with the mass struggle outside. तो उनका ये जो पॉलिसी था कोऑर्डिनेट करने का वो भी मिलिट्री था अंदर लेजिस्लेचर में, लेकिन with the mass struggle outside. They rely जो टोटली ऑन द न्यूज़पेपर, वो पूरा तरीके से जो न्यूज़पेपर और रिपोर्ट्स पे रिलाई करते थे to communicate with in with the public. जो ऑब्स्ट्रक्टिव स्ट्रेटजी, दूसरा जो ऑब्स्ट्रक्टिव स्ट्रेटजी थी वो भी लिमिटेड थी। तीसरा वो कोई भी कहते हैं जो, वो do not carry on their coalition partner very far, because जो कन्फ्लिक्ट का आइडिया बन, जो कॉन्फ्लिक्ट हो रहा था आइडियाज़ का और फर्दर जो लिमिटेड थी उनकी इफेक्टनेस भी। चौथा वो फेल हो जाते हैं कि उनका जो रजिस्टर, जो पर्क और जो प्रिविलेजेस मिलती हैं पावर और ऑफिस में, उससे कुछ ज़्यादा रेजिस्टेंस नहीं कर पाते हैं। पांचवा जो फेल हो जाते हैं कि support the peasant cause in Bengal, वो सपोर्ट कर देते हैं जो प्लीजेंट, प्लीजेंट्स किसानों का जो कॉज होता है बंगाल में, और जिससे लॉस्ट उनका जो सपोर्ट होता है वो लॉस कर अमंग उनका जो लॉस्ट हो जाता है अमंग मुस्लिम मेंबर जो प्रो प्रेजेंट थे। कंस्ट्रक्टिव वर्क जो नो चेंजर का रहा, जो नो चेंजर थे वो डिवोट, वो डिवोट करते थे देमसेल्फ टू कंस्ट्रक्टिव वर्क और जो कनेक्ट करते थे अपने आप को different sections of the masses के साथ। जो पहला जो आश, जो आश्रम, जो आश्रम स्पैंग, स्प्रैंग था और जो यंग मैन और जो वुमेन थे वर्क कर रहे थे अमंग ट्राइबल्स और जो लोअर क्लासेस जिसे खे-, खेड़ा और बारदोली गुजरात में पॉपुलाइज हुआ था यूज़ ऑफ द चरखा और खादी। दूसरा जो नेशनलिस्ट स्कूल और जो कॉलेज थे वो सेटअप किए गए थे जहाँ पे स्टूडेंट को ट्रेन किया जाता था नॉन कॉलोनियल आइडियाज़ फ्रेमवर्क के। उन्हें सिखाया जाता था कि नॉन कॉलोनियल आइडियोलॉजिकल फ्रेमवर्क के बारे में। और तीसरा जो सिग्निफिकेंट वर्क था वो जो हिंदू मुस्लिम यूनिटी पे किया गया, रिमूविंग अनटचेबिलिटी, अनटचेबिलिटी को हटाया गया, बाइकॉट फॉरेन गुड्स और लिक्वर और फ्लड रिलीफ जो हुआ। चौथा जो कंस्ट्रक्टिव वर्क हुआ serve as a backbone of the civil disobedience. इस दौरान जो ये नो चेंजर ने काम करा ये बाद में बैकबोन बना civil डिसोबीडियंस civil disobedience movement as a acting organiser. जो क्रिटिसाइज़ किया गया कंस्ट्रक्टिव वर्क, जो जो क्रिटिसाइज़ किया जा रहा था कंस्ट्रक्टिव वर्क, जो नेशनल, नेशनल एजुकेशन थी बेनिफिट हुआ उसको अर्बन लेबर मिडिल क्लास को और जो रिच प्लीजेंट्स ओनली। जो, जो ये उत्साह था नेशनल एजुकेशन जो था surface in the excitement of the government only. Passivity एक जो डिग्री थी मा-, जॉब की जो स्टूडेंट जो ऑफिशियल स्कूल और कॉलेजेस में जो पॉपुलराइजेशन हो रहा था खादी का और जो अपहिल टास्क जो था वो कॉस्टियर था और इम्पोर्टेड क्लोथ्स लाए जाते थे। ये जो कंपेन था about the social aspect social aspect जो था अनटचेबिलिटी का और नो कोई भी एम्फेसिस नहीं दिया जाता है ऑन the economic grievances जो लैंडलेस हो चुके थे एग्री एग्रीकल्चर लेबरर्स जो कंप्राइज करते थे मोस्टली अनटचेबल्स और ऑल्दो जो स्वराजिस्ट और जो नो चेंजर थे वर्क उन्होंने करा इन their separate वे अपने अपने तरीके से, लेकिन they keep on best of term and term with one another और इस तरीके से एबल टू यूनाइट देमसेल्फ जो टाइम जो time was ripe with a new political struggle और जो समय जो था वो धीमे धीमे पॉलिटिकल पॉलिटिकल स्ट्रगल के साथ बना। इमरजेंस ऑफ न्यू फोर्सेस एक emergence of new forces social ideas और यूथ पावर और ट्रेड यूनियन अब यहाँ पे जो इमर्ज होता है एक नई फोर्स जिसे सोशलिस्ट सोशलिस्ट आइडियाज़ या फिर यूथ पावर कहते हैं या फिर ट्रेड यूनियन। यहाँ पे ट्रेड यूनियन अब जो थर्ड डिकेड था ट्वेंटी सेंचुरी का ये वाटर शेड होता है जो मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री थी, जहाँ पे मोर और देन वन और यहाँ पे क्या होता है कि ये जो, ये पीरियड था वो मार्क करता है जहाँ पे एंट्री होती है मास इंडियन मासेस की इंटरनेशनल मूवमेंट और दूसरी तरफ़ जो पीरियड था वो बेसिक क्रिस्टलाइजेशन देखा जाता है main political current on the national scene पे। और जो यहाँ पे डाइवर्स जो डाइवर्स पॉलिटिकल करंट यहाँ पे देखने को मिलता है और जो ओरिजिन होती है पार्टी की coming in on the scene of Gandhian philosophy और यहाँ पे गांधीनियन फिलोसफी जो सत्याग्रह था बेस जो ट्रुथ और नॉन वायलेंस का और यहाँ पे पॉजिटिव और नेगेटिव जो रिएक्शन देखने को मिलती है, जो इंटरनेशनल इन्फ्लुएंस था इंडियन पॉलिटिकल थिंकर्स का इस समय ड्यूरिंग this phase और ये प्रोनाउंस्ड then before जो नई फोर्सेस इमर्ज हो रही होती हैं 1920 में इंक्लूडेड the following पहला जो स्प्रेड हो रहा था मार्क्सिस्ट और सोशलिस्ट आइडिया मार्क्सिस्ट और सोशलिस्ट आइडिया जो स्प्रेड हो रहा था आइडिया जो मार्क्सिस्ट और सोशलिस्ट थिंकर से इंस्पायर थे इंस्पायर हो रहे थे बहुत सारे ग्रुप्स के द्वारा जो इस समय एग्जिस्टेंस में आ रहे थे, चाहे सोशलिस्ट हों, चाहे कम्युनिस्ट और जो आइडिया था, ये रिज़ल्ट आ रहा था जिससे कि राइज हो रहा था left wing within the Congress में कांग्रेस में left wing left wing within the Congress और इसमें रिप्रेजेंट कर रहे थे जवाहरलाल नेहरू और सुभाष चंद्र बोस और ये जो यंग नेशनलिस्ट थे इंस्पायर्ड हो रहे थे by the Soviet Soviet resolution जो सोवियत रेवोल्यूशन हो रहा था 1917 का, और ये डिससेटिस्फाइड थे गांधीनियन, गांधी के आइडिया से, और जो पॉलिटिकल प्रोग्राम था, यहाँ से बिगिन होती advocating radical radical solutions for economic political और सोशल जो इल थी कंट्री की, ये यंगर जो यंगर नेशंस नेशनलिस्ट थे। जो पहला जो वह, जो क्रिटिसाइज़ करते थे बोथ स्वराजिस्ट और नो चेंजर को एडवोकेट करते थे more consistent anti imperialistic line पे और उन्होंने उन्होंने स्लो, स्लोगन दिया पूर्ण स्वराज का जो कंप्लीट इंडिपेंडेंस चाहिए और ये इन्फ्लुएंस थे बाय अवेयरनेस जो स्टिल वर्ज इंटरनेशनल करंट में चल रहा था, वो जो स्ट्रेस हो रहा था नीड टू कंबाइन नेशनलिज्म और एंटी इम्पीरियलिज्म जो सोशल जस्टिस और साइमल्टेनियसली रेज हो रहा था क्वेश्चन ऑफ इंटरनल क्लास जो ऑपरेशन हो रहा था बाय कैपिटलिस्ट और जो लैंड लॉर्ड्स थे। जो Communist Party of India CPI, Communist Party of India जो है फॉर्म होती है 1920 में, 1920 में Communist Party of India form होती है इन 1920 इन ताशकंद, जो कैपिटल है उज्बेकिस्तान की, by M N M N Roy, M N Roy Roy के द्वारा अंबानी मुखर्जी और अदर और अदर जो सेकेंड कांग्रेस कांग्रेस कमिटन में थे। एम एन रॉय जो फर्स्ट इलेक्टेड होते हैं as a leadership of the Comintern Comintern और 1924 में 1924 में जो कम्युनिस्ट होते हैं ऐसे ढेंगे मुजफ्फर अहमद शकू शकू शकुवत उस्मानी नलिनी गुप्ता और ये जेल में चले जाते हैं कानपुर बॉलवॉस्की कॉन्स्पिरेसी केस में। और ये 1925 में जो इंडियन कम्युनिस्ट कॉन्फ्रेंस होती है कानपुर में जो फॉर्मलाइज होता है फाउंडेशन ऑफ सीपीआई। उन्नीस सौ उनतीस, नाइनटीन ट्वेंटी नाइन में जो गवर्नमेंट क्रैकडाउन होता है कम्युनिस्ट में और ये रिजल्ट रिजल्टेड अरेस्ट हो जाते हैं, ट्रायल होता है 31 लीडिंग कम्युनिस्ट का। और जो ट्रेड यूनियन होती हैं और लेफ्ट विंग लीडर्स, जो ट्रेड यूनिस्ट यूनियंस यूनिस्ट होते हैं और जो लेफ्ट विंग लीडर, और ये ट्राई करते हैं कि मेरठ में एक फेमस मेरठ कॉन्स्पिरेसी केस होता है जो वर्कर और प्लीजेंट पार्टी है वो ऑर्गेनाइज करती है ऑल ओवर द कंट्री और ये प्रोपोगेट करते हैं मार्क्सिस्ट और कम्युनिस्ट आइडियाज़। ये जो कम्युनिस्ट ग्रुप और जो वर्कर्स थे, जो कम्युनिस्ट ग्रुप और जो वर्कर प्लीजेंट थे, ये पार्टी के remain as an integral part of the national movement के इंटीग्रल पार्ट बने रहते हैं और वर्क वर्क करते हैं अलॉन्ग विद कांग्रेस, कांग्रेस के साथ वर्क करते हैं। जो एक्टिविज्म था इंडियन यूथ में, अब दूसरा जो एक्टिविज्म था इंडियन यूथ में ऑल ओवर जो स्टूडेंट थे वो लीग के वो अपने आप को इंस्टेब्लिश करते हैं और स्टूडेंट जो कॉन्फ्रेंस है वो हेड होती है। 1928 में जवाहरलाल नेहरू जो है प्रेसाइड करते हैं over all all Bengal student conference. जो प्लीजेंट्स एजिटेशन था, प्लीजेंट जो किस, किसानों का गुस्सा था, जो यूनाइटेड प्रोविंस प्लीजेंट एजिटेशन जो था वो रिवीजन जो हो रहा था टेनेसी टेनेसी लॉ का जो किराए पे ज़मीन मिलती थी, लोअर रेंट और जो प्रोटेक्शन हो रहा था अगेंस्ट एविक्शन और जो रिलीफ फ्रॉम the इनडेप्थनेस जो जो उधारी जो इन, उधारी उन पे हो रही थी। जो सिम, जो सिमिलर प्लीजेंट्स एजिटेशन था वो प्ले वो राम राम रंपा में भी हो रहा था आंध्र प्रदेश में, राजस्थान में हो रहा था, रोयतवारी एरिया जो बॉम्बे और मद्रास के गुजरात में, और जो बारदोली सत्याग्रह था, बारदोली सत्याग्रह जो लिया जो चलाया गया था वल्लभ भाई पटेल के द्वारा 1928 में। ग्रोथ ऑफ ट्रेड यूनियन, जो इसी समय ट्रेड यूनियन भी चालू होती है। जो ट्रेड यूनियन मूवमेंट था ये लीड किया जा रहा था All India Trade Union Congress, इसको All India Trade Union Congress कहते हैं। और ये फाउंड हुआ था 1920 में जब कम्युनिस्ट सीपीआई सीपीआई ताशकंद में हुआ था। लाला लाजपत राय जो होते हैं इसके फर्स्ट प्रेसिडेंट बनते हैं और दीवान चमन लाल जो है इसके सेक्रेटरी बनते हैं। और तिलक जो है also one of the moving spirit इसमें रहते हैं। लेकिन जो मेजर स्ट्राइक होती है 1920 में इन जिसमें कहते हैं Kharagpur railway Kharagpur railway workshop, Tata iron steel work workshop और जो बॉम्बे टेक्सटाइल मिल होती है जिसमें एक लाख पचास हज़ार वर्कर जो होते हैं went on for three three month पाँच मंथ के लिए स्ट्राइक करते हैं। बकिंघम कार्नेटिक मिल जो होती है और 1928 में ये जो नंबर ऑफ स्ट्राइक होती हैं जिसमें पाँच लाख वर्कर होते हैं। 1923 में फर्स्ट फर्स्ट मे डे जो है सेलिब्रेट किया जाता है इंडिया में इन मद्रास, तो इसीलिए फर्स्ट मई जो होता है वो लेबर डे मनाते हैं। तो 1923 में फर्स्ट मे डे जो है सेलिब्रेट किया जाता है इंडिया में इन मद्रास कास्ट मूवमेंट। अब यहाँ पे बहुत अर्लीस्ट जो पहले पीरियड था उसमें वे, वे, वेरिएड कॉन्ट्रडिक्शन देखने को मिलती थी इंडियन सोसाइटी में, और ये जो एक्सप्रेशन था कास्ट एसोसिएशन मूवमेंट इसको कहते हैं। जो मूवमेंट है ये डाइवर्स हो जाता है कंजर्वेटिव उस समय, उसमें at the time potential radical और इंक्लूडेड। इसमें इसमें कुछ पार्टी हैं जैसे जस्टिस पार्टी जो होती है मद्रास की, सेल्फ रिस्पेक्ट मूवमेंट जो 1925 में चालू होता है, पेरियार मूवमेंट इसको कहते हैं, ईवी रामास्वामी नैकर कहते हैं मद्रास में। सत्य शोधक एक्टिविस्ट जो सतारा में चालू होता है महाराष्ट्र में, भास्कर राव जाधव ये महाराष्ट्र में चालू होता है। महार्स अंडर महार महार मूवमेंट जो चालू होता है अंबेडकर के अंदर महाराष्ट्र में, रेडिकल इजावाज रेडिकल इजवाज अंडर ए अय्यप्पन और K Kesavan in Kerala, Yadava in Bihar for improvement social status जो यूनियनिस्ट पार्टी होती और फजल ए हुसैन हुसैन पार्टी पंजाब की। जो रिवोल्यूशनी रिवोल्यूशनिस्ट एक्टिविटी जो थी with with a turn towards socialism, जो रिवोल्यूशनिस्ट एक्टिविटी थी धीमे धीमे वो सोशलिज्म की तरफ मुड़ जाती हैं, वो समाज को अच्छा बनाने की कोशिश कर रही होती हैं, समाज के लिए काम कर रही होती हैं। इस लाइन में जो जो डिससेटिस्फाइड लोग थे नेशनलिस्ट स्ट्रेटजी, वो political struggle political struggle with the emphasize करते हैं नॉन वायलेंस के वायलेंस नॉन वायलेंस के तरफ ध्यान देते हैं। लेकिन बाद में जो टू स्टैंड डेवलप्ड, इसमें दो स्टैंड डेवलप्ड होते हैं। पहला हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन से एच आर ए कहते थे, Hindustan Republican Association in H R A in Punjab, UP, Bihar. You, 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 और दूसरा होता है युगांतर। युगांतर जो अनुशीलन ग्रुप होता है अंडर चिटगोंग लेटर, जो चिटगोंग रिवोल्ट ग्रुप होता है अंदर सूर्य सेन इन बंगाल। तो एक तो यूपी पंजाब, यूपी पंजाब बिहार में और दूसरा बंगाल में, तो युगांतर अनुशीलन ग्रुप और इधर हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन। अब जो रिवोल्यूशनिस्ट होते हैं एक्टिव, जो रिवोल्यूशनरी एक्टिविटी होती है ड्यूरिंग नाइनटीन ट्वेंटीज़।
Why attraction of revolutionary activity after non cooperation movement. जो रिवोल्यूशनरीज होते हैं वो face severe repression during the first world war और बाद में अर्ली ट्वेंटीज़ में जब रिलीज़ किए जाते हैं government under the general amnesty to create a harmonious environment जिससे हो सके for the Montford reform to work. Soon बाद में गांधी जी लॉन्च करते हैं non cooperation movement under the प्रोक्रेशन, जब वो अंडर the प्रोक्रेशन गांधी और सी आर दास जो बहुत सारे रिवोल्यूशनरी ग्रुप होते हैं आइदर वो ज्वाइन करते हैं join to non cooperation programme और सस्पेंड जब हो जाता है ये सारी एक्टिविटी को देख के नॉन वायलेंट जो कॉरपोरेशन मूवमेंट होता था जो सडन विड्रॉ कर लिया जाता है नॉन कॉपरेशन मूवमेंट, जिससे बहुत सारे वो डिसइल्यूज जो डिस एल्यूज्ड हो जाते हैं और ये बिगन करते हैं क्वेश्चन बेसिक स्ट्रेटजी क्या होनी चाहिए नेशनलिस्ट लीडरशिप की और किस पे ध्यान देना चाहिए और non violence begin to look for attractive. बाद में ये जो यंगर नेशनलिस्ट होते हैं वो not attracted to the parliamentary work, वो पार्लियामेंट्री वर्क से ज़्यादा अट्रैक्टेड नहीं होते हैं जैसे ऑफ जैसे कि swarajists हुए थे। और इस तरीके से जो पे, जो पेशेंट था, जो अनड्रामेटिक कंस्ट्रक्टिव वर्क था, नो चेंजर का भी और swarajists, और जैसा कि पेशेंट और अनड्रामेटिक कंस्ट्रक्टिव वर्क था नो चेंजर का भी, और वो सभी विड्रॉ कर लेते हैं अपना आइडिया और इस तरीके से वायलेंट मेथड अलोन जो अपनाते हैं जिससे वो फ्री करेंगे इंडिया को और रिवोल्यूशनरी एक्टिविटी जो है रिवाइव्ड होती हैं। नियरली ऑल मेजर जो लीडर थे रिवोल्यूशनरी पॉलिसीज़ के वो बहुत ही उनका इंथुसियास्टिक पार्टिसिपेंट था इन नॉन कॉपरेशन मूवमेंट में, इन जिसमें जो जोगेश चंद्र चटर्जी, सूर्य सेन, भगत सिंह, सुखदेव, चंद्रशेखर आज़ाद, शिव वर्मा, भगवती चरण वोहरा, जयदेव का, कान कपूर और जतिन दास। जो टू, जो टू सेपरेट स्टैंड होते हैं रिवोल्यूशनरी ग्रुप में इमर्ज होते हैं ड्यूरिंग, इसमें एक ओपन, ओपन एक ऑपरेट कर रहा होता है पंजाब बिहार और दूसरा जो होता है बंगाल से। मेजर जो इन्फ्लुएंसेज इसमें देखने को मिलता है, जो पहला अफसर जो होता है वर्किंग क्लास का ट्रेड यूनियन में आफ्टर वॉर जो रिवोल्यूशनिस्ट रिवोल्यूशनरी होते हैं वो चाहते हैं कि वो हार्शनेस करें रिवोल्यूशनरी पोटेंशियल, जिससे कि न्यू इमर्जेंट क्लास जो है नेशनलिस्ट नेशनलिस्ट रिवोल्यूशन लाए। दूसरा जो रशियन रिवोल्यूशन होता है 1917 का, ये बहुत बड़ी सक्सेस थी यंग सोवियत की स्टेट की, जिससे कंसोलिडेट करते वहाँ पे जो जार होता है उसको उठा के फेंक दिया जाता है और वहाँ पे जो लेनिन होते हैं वो अपना खुद का स्टालिन जो होते हैं वो अपना का सोशलिस्ट वहाँ पे डेमो सोशलिस्ट एक स्टेट बनाते हैं। तीसरा जो न्यूली स्प्राउटिंग कम्युनिस्ट ग्रुप थे विद their emphasise, जो एम्फेसाइज करते थे मार्क्सिस्ट पे, सोशलिज्म पे और प्रोलेटेरिएट पे। चौथा जो जर्नल थे पब्लिश हो रहे थे मेमोयर्स और जो आर्टिकल्स थे एक्सटोल करते थे सेल्फ सेक्रीफाइस ऑफ रेवोल्यूशनरीज, जैसे कि आत्मशक्ति और सारथी और बिजोली। जो नॉवेल्स थी, फिफ्थ जो नोवेल थी और जो बुक थी, चाहे बंदी जीवन हो सचिन सान्याल का या पत्थर दबी शरद चंद्र चटर्जी का हो, ये जो गवर्नमेंट बैन कर रही थी only enhance in popularity. Punjab में in Punjab United Province Bihar, Punjab United Province और बिहार में जो पहला फ्रंट था, जो रिवोल्यूशनरी एक्टिविटी थी इस रीजन में, वो डोमिनेट कर रही थी by Hindustan Republican Association Army, जिसे एच आर ए कहते हैं। बाद में इसका नाम हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन कर दिया, H S R A S ला दिया गया। और जैसे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में एस सोशलिस्ट और सेकुलर बाद में लाया गया, उसी तरह यहाँ पे भी एस बाद में लाया गया। जो एच आर ए था फाउंड किया गया था 1924 को एट कानपुर बाय राम प्रसाद बिस्मिल। राम, ये 1924 को फाउंड किया गया था एच आर ए कानपुर में राम प्रसाद बिस्मिल, जोगेश चंद्र चटर्जी और सचिन सांग्याल के द्वारा। जो एम था कि ऑर्गेनाइज करना एक आर्म्ड रेजोल्यूशन, एक आर्म्ड रिवॉल्यूशन जिससे कि ओवरथ्रो कर दिया जाए कॉलोनियल गवर्नमेंट को और एक इंस्टेब्लिश की जाए in place Federal Republic of United States of India. यहाँ पे एक Federal Republic of United States of America whose whose basic जो प्रिंसिपल होगा वो एडल्ट फ्रेंचाइजेज होगा, जो खुद चुनाव करके सरकार बनाएंगे। काकोरी रॉबरी, काकोरी रॉबरी होती उसी के एक साल अगस्त 1925 में जो मोस्ट इंपॉर्टेंट एक्शन था एच आर ए का वो काकोरी रॉबरी थी, जिसमें मैन जो हैं ये eight down train, eight down train जो काकोरी लखनऊ से थोड़ी दूर पे है, 30 किलोमीटर पे, यहाँ पे जो विलेज होता है नियर लखनऊ, ये लूटेड, लूट, लूटेड, लूटा जाता है, जिसमें ऑफिशियल रेलवे, जो ऑफिशियल रेलवे कैश होता है, गवर्नमेंट जो क्रैकडाउन करता है आफ्टर काकोरी रॉबरी, जिससे अरेस्ट ऑफ मैनी, बहुत सारे लोग अरेस्ट होते हैं, जिसमें से 70 जो होते हैं जेल में डाल दिए जाते हैं और 4 जो ट्रांसपोर्ट करे जाते हैं फॉर लाइफ, और 4 जो होते हैं बिस्मिल, अशफाक, रोशन सिंह और लहरी। तो बिस्मिल, अशफाक, रोशन और लहरी, इनको हैंग कर दिया जाता है, कर दिया जाता है। और काकोरी जो ये प्रूफ होता है to be a set back. तो चार लोग बहुत इंपॉर्टेंट है, Bismil, B A, R, B A और R R, B A, B A Bismil, Ashfaq और आर आर, रोशन और Rajendra Lahiri. H R S A जो हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन आर्मी है, determined to overcome the Kakori setback. अब जो यंगर रिवोल्यूशनिस्ट थे वो इंस्पायर हो रहे थे बाय सोशलिस्ट आइडिया, और जो सेट आउट करते हैं कि वो रीऑर्गेनाइज करेंगे हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन को एज अ हिस्टोरिक मीटिंग होती है in the Firoz, Firoz Shah Kotla Delhi में सितंबर 1928 को। और इसी के साथ जो लीडरशिप होती है चंद्रशेखर आज़ाद जो है, जो नेम होता है एच आर ए, उसको चेंज किया जाता है और हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन कहा जाता है। और जो पार्टिसिपेंट होते हैं इसमें भगत सिंह, सुखदेव, भगवती चरण वोहरा और पंजाब से होते हैं, बिजॉय कुमार सिंह, विजय, बिजॉय कुमार सिंह और शिव वर्मा और जयदेव कुमार, जयदेव कपूर जो होते हैं यूपी से होते हैं। और जो एच एस आर ए तीन लोग उधर से, तीन लोग इधर से, तीन लोग जो पंजाब से थे, भगत सिंह, सुखदेव, भगवती चरण वोहरा पंजाब से थे, और बिजॉय कुमार सिंह वर्मा और जयदेव कपूर ये यूपी से थे। और एच एस आर ए जो है डिसाइड करता है कि वर्क जो है अंडर the collective leadership में, और जो अडॉप्ट करेगा socialism as the official goal, उनका जो सोशलिज्म उनका अप, अप, उनका अपना ऑफिशियल गोल है। सॉन्डर्स मर्डर लाहौर में दिसंबर में 1928 में ही काकोरी के बाद, जो 1924 के बाद 1925 में काकोरी होता है, उसके बाद ये, ये लोग अपना एच एस आर ए बनाते हैं 1928 में। और 1928 में ही उसी समय लगभग सॉन्डर्स का मर्डर किया जाता है, क्योंकि सॉन्डर्स का मर्डर इसलिए किया जाता है क्योंकि उस समय जो साइमन कमीशन आया था उसमें लाला लाजपत राय को सॉन्डर्स के ऑर्डर पे क्या कहते हैं जो ऑफिसर होता है वो लाठी चार्ज करता है, इसलिए लाला जी की डेथ हो जाती है, इसलिए वो सॉन्डर्स का मर्डर करते हैं। मर्डर तो करना चाहते थे किसी दूसरे का, लेकिन मिल जाता है यही। जो अब जो, जो just H S R A जो रिवोल्यूशनरी अभी बिगिन ही हुआ था, और क्या होता है कि इंडिविजुअल हीरोइक एक्शन हो जाता है, जो डेथ होती है शेर पंजाब जिसे लाला लाजपत राय कहते हैं, ड्यू टू लाठी ब्लो होता है, जिसमें लाठी जो चार्ज होता है एंटी साइमन कमीशन के खिलाफ होता है, जो अक्टूबर 1928 में आया था। और ये जो अगेन एक इंडिविजुअल एसोसिएशन होता है, भगत सिंह आज़ाद, भगत सिंह आज़ाद, भगत सिंह आज़ाद और Rajguru shot dead Saunders. Saunders को जो पुलिस था ऑफिशियल रिस्पॉन्सिबल होता है लाठी चार्ज जिसने करा था लाहौर में, और जो एसेसिनेशन जस्टिफाइड होता है विद these word, जो मर्डर है, जो मर्डर है of the leader respected by million of people at the unworthy hand of an ordinary police officer was an insult to the nation. It was bounden duty of young man of India to enhance. We regret to have to kill a person, but we was part of the parcel of that inhuman or unjust order which was to be destroyed. हम मनुष्य को मानने, हम मनुष्य को नहीं मानना चाहते, लेकिन जो अनजस्ट कर रहा है उसके लिए हमें डिस्ट्रॉय करना ही पड़ेगा। जो बॉम्ब, उसके बाद बॉम्ब डाला जाता है 1928 के बाद अप्रैल में bomb in the Central Legislative Assembly अप्रैल उन्नीस सौ उनतीस में, नाइनटीन, नाइनटीन ट्वेंटी नाइन में एच एस आर ए जो है हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन आर्मी जो होती है लीडरशिप, अब ये डिसाइड करती है कि पीपल जो हैं वो, वो, वो चेंज करेंगे अपना ऑब्जेक्टिव, और जो नीड है रिवोल्यूशन की उसमें मासेस को लाना पड़ेगा। भगत सिंह और बटुकेश्वर दत्त जो हैं वो Throw bomb in the Central Legislative Assembly April आठ, उन्नीस सौ उनतीस को और प्रोटेस्ट करते हैं against passage of the pass public safety bill जो होता है और ट्रेड डिस्प्यूट जो दो बिल होते हैं उसको क्या कहते हैं और सर्कुलेट करते हैं civil liberty of the citizen जिसमें जनरल और वर्कर्स को कहते हैं, जो सिविल सिविल लिबरेट लिबर, जो लिबर्टीज़ हैं सिटीजन्स को दिए जाए, जिसमें जनरल और वर्कर्स को पर्टिकुलरली जो बॉम्ब होता है वो डिलिबरेटली मेक हार्मलेस इस तरीके से डाला जिसको किसी को हार्म ना हो। और इसका एम जो था वो डीफ डीफ here बहरों को सुनाना था। जो ऑब्जेक्टिव था वो गेट अरेस्टेड वो अरेस्ट हो जाते हैं और उन पर ट्रायल चलता है कोर्ट का और फिर जो प्रोपोगंडा होता है और जो पीपल जो वो familiar with their movement and ideology इस तरीके से लोग उनके आइडियोलॉजी को और उन, उनके मूवमेंट से काफ़ी वाकिफ़ होते हैं एक्शन अगेंस्ट the revolutionaries अब जो भगत सिंह सुखदेव राजगुरु इनको ट्राई किया जाता है लाहौर कॉन्स्पिरेसी केस में और बहुत सारे रिवोल्यूशनरीज जो ट्राइड इससे साथ जुड़े होते हैं सीरीज़ और जो केसेस होते हैं जो जे, इन जेल में जो रिवोल्यूशनरी प्रोटेस्ट करते हैं अगेंस्ट हॉरेबल जो कंडीशन थी फास्टिंग रखते हैं और जो डिमांड थी वो हॉरेबल होती है और जो ट्रीटमेंट होता है वो पॉलिटिकल प्रिजनर्स पॉलिटिकल प्रिजनर्स में जतिन दास जो है फ़र्स्ट जो शहीद होते हैं और चौबीस चौंसठ दिन का वो फास्ट रखते हैं और इससे क्या होता है डिफेंस जो था these revolutionaries was organised by the Congress leader जो भगत सिंह थे वो बिकम हाउस होल्ड नेम और हब घर घर में भगत सिंह का नाम चलने लगता है। आज़ाद जो इन्वॉल्व थे इस बिड में वो ब्लो जो वाइसरॉय इरविन था वो ट्रेन नियर न्यू दिल्ली में इन दिसंबर 1929 लेकिन 1930 में जब सीरीज़ ऑफ़ वायलेंट चल रहे थे पंजाब में और यूनाइटेड प्रोविंस में 26 इंसिडेंट होते हैं 1930 में पंजाब अलोन आज़ाद जो डायड मारे जाते हैं पुलिस इनकाउंटर में इन पार्क इलाहाबाद में फरवरी में 1931 में और भगत सिंह सुखदेव राजगुरु जो उसी साल मार्च में तेईस मार्च को 1931 में इनको फांसी दे दी जाती है। इसके बाद इन बंगाल 1920 में जो रिवोल्यूशनरी ग्रुप्स थे वो रीऑर्गेनाइज करते हैं। 1920 के बाद जो रिवोल्यूशनरी ग्रुप्स होते हैं वो अपने आप को रीऑर्गेनाइज करते हैं, अंडरग्राउंड एक्टिविटी करते हैं और बहुत सारे जो कंटिन्यू वर्किंग अंडर होते अंडर कांग्रेस, ये जो एक्सेस था मासेज में और जो ऑर्गेनाइजेशनल बेस था कांग्रेस का इन टाउन्स और विलेजेस में बहुत सारे कॉरपोरेट कर रहे थे। सी आर दास जो कि स्वराजिस्ट वर्कर रहे, स्वराजिस्ट वर्क कर रहे थे और आफ्टर डेथ जो दास की डेथ होने के बाद 1925 में जो बंगाल कांग्रेस ब्रोक हो जाती इंटू टू फ्रैक्शन, एक जो होता है जे एम सेन गुप्ता जिसमें अनुशीलन ग्रुप ज्वाइन कर ज्वाइन करते हैं जो फोर्सेस, और दूसरा जो होता है वो लीड बाय सुभाष चंद्र बोस युगांतर group backed him. ये जो सी आर दास swarajists थे, उसके बाद दो ग्रुप बनते, एक जे एम सेन गुप्ता की, एक सुभाष चंद्र बोस का। ये जो एक्शन है रीऑर्गेनाइज करना ग्रुप्स का, included an assimilation attempt on the notorious जो कलकत्ता पुलिस थी कमिश्नर की, जो चार चार्लेस टिग्रट, जो गोपी गोपीनाथ साहा 1924 में, जो गवर्नमेंट आर्म्ड जो government armed with new ordinance, एक नया ऑर्डिनेंस लाती है और इस क्या करती है, जो हेवनली ऑन the revolutionaries, इसमें इंक्लूड किया जाता है कि सुभाष चंद्र बोस अरेस्ट कर लिए जाएँगे, गोपीनाथ साहा को हैंग कर दिया जाता है, सुभाष चंद्र बोस को अरेस्ट कर लिया जाता है। अब जो गवर्नमेंट है वो का रिप्रेशन, जो फैशनलिज्म है वो लगभग रिवोल्यूशनरीज को और जो रिवोल्यूशनरी एक्टिविटी है उसको सफ़र कर रहे होते हैं सेटबैक। सून जल्दी ही जो रिवोल्यूशनरी स्टार्ट करते हैं रीग्रुपिंग और एक नई रिवोल्ट ग्रुप जो है बहुत ज़्यादा मोस्ट एक्शन जो फेमस थे उस समय चिटगोंग में, वो अंडर सूर्य सेन द्वारा हो रहे थे। चिटगोंग आर्मी रेड जो अप्रैल 1930 में हुई। सूर्य सेन जो पार्टिसिपेंट थे नॉन कॉपरेशन मूवमेंट में, वो एक वो एक टीचर, वो टीचर थे नेशनल स्कूल इन चिटगोंग। बाद में उनको इम्प्रेजेंट किया जाता है 1926-28 में रिवोल्यूशनरी एक्टिविटी के बाद में उनको कंटिन्यू आफ्टरवर्ड आफ्टरवर्ड उनको कंटिन्यू रखा जाता है वर्किंग इन द कांग्रेस. वो सेक्रेटरी रहते हैं चिटगोंग डिस्ट्रिक्ट कांग्रेस के कमेटी के, और बाद में वो कहते हैं Hinduism is a special virtue of the revolutionary. और बाद में वो lover, he was a lover of poetry and admirer of Tagore and Kazi Naz Nazrul Islam. वो काफ़ी ज़्यादा टैगोर और काजी नजरुल इस्लाम की पोइट्री से भी काफ़ी एडमायर थे। सूर्य सेन जो होते हैं वो डिसाइड करते हैं कि ऑर्गेनाइज करेंगे एक arm rebellion along with his associate, जिसमें अनंत सिंह, गणेश घोष, लोकने लोकनाथ बाउल, और ये जो है पॉसिबल चैलेंज था armed might mightily British empire के लिए। और ये प्लान करते हैं कि वो दो मेन जो आर्मरीज हैं चिटगोंग चिटगोंग की सीज करेंगे, सप्लाई जो है आर्म्स की रिवोल्यूशनरीज को जो डिस्ट्रॉय करेगी टेलीफोन और टेलीग्राफ लाइंस को, और जो डीलोकेट करेगी रेलवे लिंक जो चिटगोंग जो चिटगोंग को with the rest of Bengal से जोड़ता था। ये जो रेड है कंडक्ट की गई 1930 में अप्रैल में, और जो इन्वॉल्व करते इसमें इन्वॉल्व थे पैंतीस, इसमें इन्वॉल्व थे 65 activist under the banner of Indian Republican Army I R A, Indian Republican Army जिसे चिटगोंग ब्रांच कहते थे। और ये रेड जो है बहुत ही सक्सेसफुल रहती है सेन की, और ये होस्ट होता है नेशनल फ्लैग, और ये सल्यूट करते हैं, प्रोक्लेम प्रोक्लेम करते हैं एक प्रोविजनल रिवोल्यूशनरी गवर्नमेंट। बाद में ये डिस्पर हो जाती, डिस्पर्स होती है इनटू द नेबरिंग विलेज और रेड गवर्नमेंट टारगेट करती है। सूर्य सेन जो अरेस्ट कर लिए जाते हैं फरवरी में 1933 में और हैंग्ड कर दिए जाते हैं 1934 में।
लेकिन बट जो चिटगोंग रेड थी fire the imagination of revolutionary minded youth और ये क्या कहते हैं, जो रिवोल्यूशनरी ग्रुप्स थे वो धीमे धीमे स्टडी स्ट्रीम में आते हैं। एस्पेक्ट जो थे new phase of revolutionary movement in Bengal, इसी तरीके से एक नया फेज रिवोल्यूशनरी मूवमेंट चलता है बंगाल में। कुछ जो एस्पेक्ट थे, पहला कि बहुत लार्ज स्केल में जो पार्टिसिपेशन था यंग यंग वुमेन का, स्पेशली जिसमें सूर्य सेन थे, और जो वुमेन्स थी वो प्रोवाइड शेल्टर, वो प्रोवाइड शेल्टर करती थी, जो कैरी करती थी मैसेज, जो थ्रो फाइट करती थी with guns in hand. Prominent जो वुमेन इस समय रिवोल्यूशन रिवोल्यूशनरी थी बंगाल में ड्यूरिंग the phase, जिसमें प्रीतिलता वाधेधर और जो डाइड हो गई थी कंडक्ट कर रही जब रेड, कल्पना दत्ता जो अरेस्ट कर ली गई थी, ट्राई अलॉन्ग the Surya Sen और जो गिवन लाइफ सेंटेंस जो शांति घोष और सुनीति चंदेरी स्कूल गर्ल्स थी कमेला में, और शॉर्ट डेड डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट ने शॉर्ट डेड the district उन्होंने डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट को मार दिया था दिसंबर 1931 में। बीना दास जो थी fire point blank at governor जो, जो कि received her degree at the convocation, उन्नी और जो जब उनको डिग्री दी गई तभी शूट कर दिया गवर्नर को। बहुत अच्छे। फरवरी 1932 में there was emphasis, बहुत ज़्यादा एम्फेसिस किया गया कि जो एक्शन, जो ग्रुप एक्शन है, जो एम किया जा रहा था ऑर्गन्स ऑफ जो कॉलोनियल स्टेट थे, बाद में जो इंडिविजुअल एक्शन भी लिया गया और जो ऑब्जेक्टिव था ये एक्स जो सेटअप करना था एग्जाम्पल बिफोर द यूथ और टू डिमोलिश द ब्यूरोक्रेसी. सम जो अर्लियर टेंडेंसी थी टुवर्ड्स हिंदू रिलीजियसली वो शेड करी गई और ज़्यादा से ज़्यादा रिचुअल्स जो थी जैसे ओथ लेना, ओथ टेकिंग और जो फैसिलिटेट करती थी पार्टिसिपेशन बाय मुस्लिम। सूर्य सेन जो थे, सूर्य सेन हैड मुस्लिम्स जैसे सच सतार, मीर अहमद, फ़कीर अहमद मियान और जो तनु मियान जो इनके ग्रुप में थे। और बहुत सारे ड्रॉबैक भी रहे जिसमें पहला जो मूवमेंट था वो रिस्ट्रेंड सम कंजर्वेटिव एलिमेंट के ही बीच में ना वो फेल हुए क्योंकि evolve border socio economic goals जो थे और जो वर, उनकी वर्किंग थी स्वराजिस्ट, स्वराजिस्ट जो फेल कर गए थे support the main Muslim peasantry against zamindar in Bengal. जो ऑफिशियल रिएक्शन होती है बहुत, there was panic, बहुत ज़्यादा पैनिक होता है फर्स्ट और जो सीवियर गवर्नमेंट रिप्रेशन थे जो आर्म्ड थी, 20 रिप्रेसिव एक्ट लाए जाते हैं जो government let loose the police, loose करती है पुलिस ऑन द रिवोल्यूशनरीज और जो चिटगोंग बहुत सारे सेवरल विलेज जो है बर्न कर दिए जाते हैं और प्यूटेटिव फाइन्स लगाए जाते हैं इम्पोज और इस तरीके से बहुत सारे अदर्स पे भी 1933 में जवाहरलाल नेहरू अरेस्ट करे जाते हैं फॉर सैनिटेशन, उन पर राजद्रोह लगाया जाता है, given 2 year sentence because he had condemned imperialism and praise the heroism of revolutionary. वो जो है कंडेम्ड करते हैं जो जो इम्पीरियलिज्म है और जो वो हीरोइज्म जो कहते हैं रिवोल्यूशनिस्ट हैं उसका फ्रेज करते हैं, इसलिए उनको दो साल, दो साल का सेंटेशन लगा के उनको जेल भेजा जाता है।
जो आइडियोलॉजी रीथिंकिंग, जो रियल ब्रेकडाउन हुआ था मेड बाय भगत सिंह और जो उनके कमोडेट जो थे टर्म्स इन रिवोल्यूशनरी आइडियोलॉजी, जो फॉर्म ऑफ रिवोल्यूशनरी स्ट्रगल और जो गोल था रिवोल्यूशन का, और जो फिर से उन्होंने सोचा और फिर से बिगिन करा, जो माइंड माइंड मिड नाइनटीन ट्वेंटीज़ में जो फाउंडिंग काउंसिल थी एच आर ए की, वो डिसाइड कर रही थी कि जो कैसे प्रीच किया जाए रिवोल्यूशनरी और जो कम्युनिस्ट प्रिंसिपल हैं। एच आर ए मैनिफेस्टो 1925 का डिक्लेयर करता है कि जो एच आर ए है stood for abolition of all system. H R A जो है वो लगभग सारे सिस्टम ख़त्म करेगा जो एक्सप्लॉइट करते हैं ऑफ मैन और मैन पॉसिबल। एच आर ए का मेन जो ऑर्गन था रिवोल्यूशनरी था, जो प्रपोज करता है नेशनलिज्म, नेशनलिज्म जो थी ऑफ रेलवेज़ और जो अदर मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट और हैवी इंडस्ट्रीज़ जैसे कि शिप बिल्डिंग और स्टील। एच आर ए जो है डिसाइड करती है कि वो स्टार्ट करेगा लेबर और प्लीजेंट ऑर्गेनाइजेशन जो वर्क करेगी फॉर ऑर्गेनाइज, ऑर्गेनाइज्ड और आर्म्ड रिवोल्यूशन। लेकिन बाद में जो लास्ट डेज होते हैं नाइनटीन ट्वेंटीज़ के, जो रिवोल्यूशनरीज होते हैं स्टार्ट करते हैं moving away from the individual heroic action करते हैं अब इंडिविजुअल लेवल पे और वायलेंस करते हैं टुवर्ड मास पॉलिटिक्स में। जो बिस्मिल जो लास्ट डेज में अपीयर टू द यूथ जो गिव अप पिस्टन और revolvers not to work in the revolutionary conspiracy बल्कि work in the open movement. और उनका जो उनका कहना था कि जो यूथ है वो अपने आप को स्ट्रेंथ करें हिंदू मुस्लिम यूनिटी और यूनाइट करें political groups, groups under the leadership of Congress. Bismil जो हैं वो उनका फेथ कम्युनिज्म, कम्युनिज्म और जो प्रिंसिपल थी have every human being have equal right over the product of nature, हर एक व्यक्ति का इक्वल राइट है जो इस प्रकृति का प्रोडक्ट है। जो फे-, फेमस स्टेटमेंट थे रिवोल्यूशनरी पोजीशन का, उसमें जो बुक थी philosophy of bomb written by Bhagwat Charan Vohra का। इवन बिफोर जो, जो his arrest Gandhi Bhagat Singh जो move away from the belief कि जो वायलेंट और इंडिविजुअल हीरोइक एक्शन है वो मार्क्सिज्म से बिलीव करता है कि popular broad, broad based movement alone और ये लीड करते थे सक्सेसफुल रिवॉल्यूशन। बाद में जो बाद में जो रिवॉल्यूशन था वो could only be by the masses और फॉर द मासेस, और इस तरीके से भगत सिंह हेल्प कर रहे थे, इंस्टेब्लिश कर रहे थे एक प-, प-, पंजाब में नौजवान भारत सभा 1926 में, और ओपन विंग जो थी रिवोल्यूशनरीज की जो कैरी कर रही थी political work among the youth और जो प्लीजेंट्स जो वर्कर्स थे, और ये ओपन करती branches in the village. Bhagat Singh Sukhdev जो ऑर्गेनाइज कर रहे थे लाहौर स्टूडेंट को यूनियन फॉर ओपन और जो लीगल वर्क है अमंग स्टूडेंट। भगत सिंह और उनके जो कॉमरेड थे वो रियलाइज़ करते हैं जो रिवोल्यूशन है वो ऑर्गेनाइजेशन और डेवलपमेंट जब तक नहीं होगा मास मूवमेंट तब तक एक्सप्लॉइट जो मास, मास मूवमेंट, मूवमेंट नहीं होगा, एक्सप्लॉइटेड और सप्रेस किया जा, जा रहा है जो section by revolutionary intelligence. Bhagat Singh use the से जो रियल रिवोल्यूशनरी है army are in the villages and factories, जो हमारे जो हमारी रियल रिवोल्यूशनरी आर्मी है वो हमारे गांव और फैक्ट्रियों में है और।
जो इस जो नीड है इंडिविजुअल हीरोइक एक्शन की, वो फर्स्टली जो इफ़ेक्टिव एक्विजिशन हो रहा है न्यू आइडियोलॉजी का, जो प्रोलॉन्ग हिस्टोरिक प्रोग्रेस हो रही है, ये समय है, ये समय की डिमांड, ये समय की डिमांड है कि अब हमें कोई चेंज लाना होगा जो वे है थिंकिंग का, सोच का। सेकेंडली जो यूथ हैं उनके अंदर वो जो जिस टाइप का दिल, दिल, डिलेमा जो असमंजस की स्थिति में है कि how to mobilise people, recruit them, और इस तरीके से डिसाइड करते हैं जो प्रोपेगेंडा था, जो उनके डीड थे, जिससे इंडिविजुअल हीरोइक एक्शन जो है वो यूज़ किया उन्होंने कोर्ट में। फोरम जो कोर्ट है वो एक टाइप से फोरम बन गया फॉर रिवोल्यूशनरी प्रोपेगेंडा। इस तरीके से उनकी आवाज़ पूरे देश में पहुंच रही थी। रीडिफाइनिंग द रिवोल्यूशन, रिवोल्यूशन जो no longer equated with military militancy और वायलेंस, जो ऑब्जेक्टिव था वो नेशनल, नेशनल लिबरलिज्म, इंपीरियलिज्म और जो ओवरथ्रो कर दिया गया। बायॉन्ड दैट जो न्यू सोशलिस्ट ऑर्डर था वॉज अचीव्ड और एंडिंग जो एक्सप्लॉयटेशन था by exploitation of, of man by man. और ये भगत सिंह ने कहा कि जो revolution does not necessary involve sanguinary strife, nor it nor is there a place in the for personal vendetta. और इसी के साथ ये जो उन्होंने बॉम्ब डाला और पिस्टन, बॉम्ब और पिस्टन जो था इंट्रोड्यूस किया और कल्चर इंट्रोड्यूस किया, और जो रिवोल्यूशन था वो प्रेजेंट ऑर्डर ऑफ थिंग्स जो क्या कहते हैं बेस था मैनिफेस्ट इनजस्टिस मस्ट चेंज, जो भगत फुली एक्सेप्ट करते थे मार्क्सिज्म और जो क्लास थी अप्रोच सोशलिस्ट सोसाइटी की। प्लीजेंट्स जो हैं हमेशा free themselves not only from the foreign yoke बल बल्कि अपने आप को लैंडलॉर्ड से भी अलग रखें और जो कैपिटलिस्ट हैं उनसे भी। उनका कहना था कि जो स्ट्रगल है इंडिया में वो कंटिन्यू रहेगी जब तक हैंडफुल ऑफ एक्सप्लॉइटर्स कंटिन्यू रहेंगे, वो एक्सप्लॉइट करते रहेंगे लेबर ऑफ कॉमन पीपल, और बाद में उनके इंटरेस्ट जो थे बहुत सारे मैटर जो थे एक्सप्लॉइट कर रहे थे, एक्सप्लॉइटर जो थे वो ब्रिटिश कैपिटलिस्ट थे, और जो ब्रिटिश और इंडियन कैपिटलिस्ट अलायंस थी वो प्योरली इंडियंस थी। और इस तरीके से जो डिफाइन किया उन्होंने सोशलिज्म साइंटिफिकली एक एबोलिशन करना था कैपिटलिज्म और जो क्लास डोमिनेशन था, जो हमारे इंडिया में कैपिटलिज्म और जो क्लास डोमिनेशन था उसको भी उनको ख़त्म करना था। भगत जो थे पूरी, पूरी तरीके से कंसाइज थे सेकुलर, और जो उनका टू ऑफ द सिक्स जो रूल ड्राफ्ट किया था भगत ने फ्रॉम द पंजाब नौजवान नौ, नौजवान भारत सभा में, उसमें जो उन, उसमें जो उसके मेंबर भी थे और nothing to do with the communal bodies, और कोई भी कम्युनल बॉडीज़ के साथ कुछ नहीं किया गया। और इस तरीके से जो वो प्रोपोगेट करते थे एक जनरल फीलिंग जो टॉलरेंस की अमंग पीपल, जो कंसिडर करती थी religion to be matter of personal belief, personal जो धर्म है वो पर्सनल बिलीफ का है सिर्फ, और वो सेकुलर के सपोर्टर भी थे। भगत सिंह जो थे उन्होंने देखा कि जो इम्पोर्टेंस है freeing people from the mental bondage, दिमागी तौर पे उनको बाँध रखा है ऑफ रिलीजन एंड सुपरस्टिशन में। और जो रिवोल्यूशनरी हैं ये one required immense moral strength, जो रिवोल्यूशन मानते थे कि हमें एक मॉरल स्ट्रेंथ चाहिए, but one also required criticism उनको, और इस तरीके से इंडिपेंडेंट थिंकिंग होनी चाहिए। अब जो समरी, स्वराजिस्ट और जो नो चेंजर थे, स्वराजिस्ट जो थे एडवोकेट करते थे काउंसिल में एंट्री और बाद में विड्रॉ करा उन्होंने नॉन कॉपरेशन मूवमेंट से with an aim to end और अमेंड द काउंसिल. वो चाहते थे कि या फिर वो कामकाज बंद कर देंगे या फिर मेंड कर देंगे। नो चेंजर जो थे वो एडवोकेट करते थे constructive, constructive work during transition period. जो ये नो चेंजर थे वो सपो-, वो क्या कहते हैं, एडवोकेट करते थे कंस्ट्रक्टिव वर्क होना चाहिए इस ट्रांजिशन पीरियड में। जो इमरजेंस हो रही थी न्यू फोकस ड्यूरिंग 1920, जिसमें पहला स्प्रेड हो रहा था मार्क्सिज्म और सोशलिस्ट आइडिया, दूसरा जो एक्टिविज्म हो रहा था इंडियन यूथ में, तीसरा जो प्लीजेंट्स एजिटेशन था, चौथा जो ग्रोथ हो रहा था ट्रेड यूनियन का और जो कास्ट मूवमेंट था, छठा जो revolutionary terrorism with, with, with a tilt towards socialism. Activity of H R A और एच एस आर ए ये इंस्टेब्लिश किया गया 1924 में, काकोरी रॉबरी 1925 में रीऑर्गेनाइज किया गया दो 1928 में, और सॉन्डर्स मर्डर हुआ उन-, 1928 में, bomb in central legislative assembly 1929 में, ये bite to blow and viceroy train 1929 में, आज़ाद को किल कर दिया गया पुलिसमैन इनकाउंटर में 1931 में, भगत सिंह राजगुरु सिख को 23 मार्च 1931 में, और broad and view of the H R A ये लेटर या लेटर ईयर्स में जो आइडियोलॉजी थी मूव करती है from individual action toward the socialistic idea के साथ, जो रिवोल्यूशनरी बंगाल में थी, अटेम्प्ट जो था on life of Calcutta police commissioner में 1924, और सूर्य सेन चिटगांव, चिटगांव रिवोल्ट जो ग्रुप होता है चिटगांव रोबरी होती है 1930 में। इसी के साथ ये चैप्टर फिनिश होता है। Thank you.